हाई एवरिवन मैं रोहन आप सभी का एक बार फिर से अपने योटूब चैनल पर शौगत करता हूँ जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि मैं अपने योटूब चैनल पर समाचकारी के बारे में संपोल जानकारी प्रवाइड कराता हूँ चाहे वो RPSC हो या MPPSC का एक्जा डाला था कि admit card डाउनलोड नहीं हो पा रहा है तो मैं अभी step by step बताऊंगा आप लोग उसे ध्यान से देखीगा कैसे आप admit card अपने phone पर और mobile पर साथी साथ laptop पर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं तो कैसे सबसे पहले आपको क्या करना है आपको जाना है Google Chrome पर जैसे आप Google Chrome पर जाएंगे तो मैं आप सबसे बता देता हूं यहां आप लोगों को लिखना है ध्यान रहे आप लिखिएगा SGPGI सरकारी result जैसे आप SGPGI सरकारी result लिखेंगे तो आपके सामने तो पहला खुलेगा कि post admit card 2022 for 165 पोस्ट की वेकंसी आई हलाके इसमें बहुत सारी वेकंसी आ और इसके बाद अगर आप नीचे आएंगे तो आपके सामने कुछ some useful आप देखेंगे importance link जिसमें आपको लिखा हुआ है download admit card आप इस पे click करिएगा जैसे ही आप इस पे click करेंगे तो आपको क्या करना है आप डारेट संजय गांधी post graduate institute of medical science के side पर आ जाएंगे ठीक है यहा यहां पर आप क्या करेंगे जो आपके पास आई है mail पर उसका user ID यहां पर आपको लिख लेना है और उसके बाद आपको क्या डालना है यहां पर नीचे password डाल देने है ठीक है password जो है आपका उसे आपको यहां पर apply कर देना है ठीक है और apply करने के बाद आपको यहां पर जैसे लिखा हुए है small cap, लिखा रहेगा यहाँ पे small लिखाता तो मैंने small में डाल दिया उसके बाद आपके सामने इस तरी के इस तो कहले आपगे जेए इसके बाद आप उसको खरदेंगे और आगे देखें यहां पर आपके सामने यहां एक परषिनल डिटेल मिल रहा एक सब्सक्राइब Bardzo सब्सक्राइब प्लीक्न है जैसी पोस्ट सरक्षन पर अपलाइब त Ś AfghanistanBob क्लिक करेंगे जन्हों तो आप तेनों सरे कि दो edit और view पे जैसे ही आप click करेंगे ठीक है देखे साथ इन्होंने इस form को complete नहीं भरा है इसलिए यहाँ आपका valid नहीं है इसमें admit card नहीं मिलेगा आपको यहाँ पे देखिए मैं अब दूसरे पे click करता हूँ यहाँ पे देखिए जिसका application number है 100949 39 इस पे click करूँगा इस पे click करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साथ यह भी form इन्होंने fill नहीं किया है अच्छा form तो इन्होंने fill किया है देख लेते हैं एक बार यहाँ पे इनका detail इन्होंने experience भी detail डाल दिया है यहाँ पर और उसके बाद इन्होंने post graduate डाल लखा है यहाँ पर देखें graduate डाल लखा है फिर उसके बाद 10th 12th डाल लखा है ठीक है permanent address भी डाल लखा है फिर other personal detail भी डाल लखा देखें admit card में क्यों नहीं निकल रहे हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं फीस का भी transaction यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है फीस इन्होंने नहीं submit किया है यहाँ पर यहाँ पर फीस सम्मिट नहीं होगी जिन बच्चों की फीस सम्मिट नहीं होगा और जिन्होंने exam center का चुनाव नहीं किया होगा उनका admit card नहीं आएगा तो जैसे आप यहाँ करेंगे न तो इसके बगल में यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ आपको आज आएगा admit card इस पर किलिक करते ही आपको admit card मिल जाएगा तो यहाँ आप और जानकारी चाहते हैं तो आप मुझे जो है डिक्सटॉप पिलेगा तो डिक्सटॉप कर लिजेगा तो आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं तो आधिक जानकारी के लिए आप मुझे वाट्सप पर या आप कॉल करके पूछ सकते हैं जानकारी के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर भी दे रहा हूँ और इसका लिंक भी आपको प्रवाइट करा देता हूँ आप ऐसे अड्मिट कार्ड जो है डाउनलोड करें आपको निकल जाएगा ठीक है कोई दिक्क्र नहीं होगे